बढ़ते corona संक्रमण को देखते ही नागपुर के सेंट्रल जेल में आने वाले बाहरी कैदियों या आरोपियों को करीब सवा माह की प्रक्रिया पूरी कर उसे कैदियों के बैरक में रखा जाता है। इस दौरान उनकी corona जांच लेकर उनके स्वास्थ्य की तमाम बातों पर ध्यान जेल प्रशासन रखता है। corona के संक्रमण से जेल अछूता नहीं रहा है। एक समय नागपुर सेंट्रल जेल में कैदियों में तेजी से corona संक्रमण फैलने के बाद जेल प्रशासन परेशान हो गया था। मौजूदा समय में जेल प्रशासन बेहद सावधानी बरत रहा है। सूत्रों के अनुसार बाहरी बंदियों व आरोपियों को सेंट्रल जेल के बाहर छोटी जेल मंगल मूर्ति लॉन में रखा जाता है। जेल अधीक्षक अनूप कुमरे का कहना है कि बाहर से आए कैदियों का आरोपियों को सेंट्रल जेल के अंदर सीधा प्रवेश नहीं दिया जाता है। उन्हें जेल के भीतर कैदियों के बीच करीब सवा माह बाद रखा जाता है। तब तक उन्हें छोटी जेल से लेकर जेल के अंदर तीन होम क्वारंटाइन सेंटर में रखा जाता है। सेंटर से निकलने के बाद उन्हें अलग कमरे में रखा जाता है। उपरांत उनकी corona जांच की जाती है, तब उन्हें जेल के भीतर कैदियों के बैरक में रखा जाता है। जेल में बढ़ते corona संक्रमण के समय से यह प्रक्रिया शुरू है। किसी भी आरोपी या बेदी को आरोपी सेल के अधिकारी कर्मचारी उन्हें न्यायालय में पेशी के लिए लेकर जाते हैं। ऐसे में आरोपी सेल के अधिकारियों कर्मचारियों की जिम्मेदारी बनती है कि वही उनकी corona जांच कराते हैं। कैमरा पर्सन माइकल के साथ दिशा हटवार की रिपोर्ट।